हाई गुड इवनिंग किद्स माइनेम इस रितुर अतेवाल एंड यू आर विद लेट्स क्राइक नीट यू जी कॉक्रुच का हम लोग पहले थोड़ा सा पार्ट कर चुके हैं कॉक्रुच की बॉड़ी देख चुके हैं आपा हैड थोर एक्स और अब्डमन की बनी होती है पिर अपा कॉक्रुच का डाइजिस्टिफ सिस्टम देख चुके हैं थोड़ा सा कॉक्रुच का जो एक्स केलेटन है उसके बारे में बात कर चुके हैं आज मैं चाहती हूं अचा कॉक्रुच का रेस्पिरेटरी सिस्टम भी हो गया है आज मैं चाहती हूं देट वी टॉक about circulatory system of cockroach then nervous system of cockroach then one more excretory system of cockroach मुझे लगता नहीं कि आज रिप्रोड़क्टिव सिस्टम पे जा पाएंगे इसी में अपना बहुत सारा टाइम लग जागा तीन आप हमारे चनल को सबस्क्राइब करकive अपने कर लिया है. अपने से चनल आप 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 इस चानल को पुराँ नाम था नन का न आम तो आप हम से च्रहाग बील्हा निट योट ऊतीそ रोज मैं चोटी-चोटी क्लिप्स डालती हूं पर वीडियोस डालती हूं तुम लोगों से बात करने के लिए कि आज मैं यह पढ़ाऊंगी इतने बजाज यह पढ़ाऊंगी आज यह टेस्ट है और इसी प्रकार से सभी टीचर्स करते हैं प्लस यहां पर जितने टेस्ट होत तुम लोगों का साउंड नहीं आ रहा था और मुझे बहुत देर तक पता ही नहीं चला कि साउंड नहीं आ रहा है हलो एवरीबड़ी दिशा जैन दिनेश अंकिता जैस्वाल समर्निका भूपेंद्र नगौरी हां जी बोलो नजरारियों में रामचरन राथोर सुन रहा है और दिख रहा है तुम लोगों को मेरा मुखड़ा चांद कर टुखड़ा आज सब ठीक है द्रिश्टिशा थैंक गॉड ओके राजीव जौदरी यूर माइबिगेस फैन अरे वाय यार थैंक्यू यार राजीव चौदरी हां जी हां जी चलो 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 चुरू करते है और किसी देरी के शुरू करते हैं अपकल सर्कूलेटरी सिस्टम पड़ रहे थे और सब्सक्न लोगों मैं मुझा अनी हो वह तो आज उसका भुगतान कर लेते हैं है । susc कि में चीज़ें vaad करते हो किसी अउश्ब्स का स्वाड़िव एक सिस्टम में क्या चीज है कि आपाइं वीमनकी बात करें तो शर्कुलेशन के लिए जर्कुलेशन के लिए वर ना्य कि यह यहां थoto Уच टेक's आपने वह ग्लूकोज पहुचानी हो चाहे आपने वह कोई और वेस्ट प्रोडक्ट पहुंचाना हो सब्सक्राइशन करने काम होता है एक सर्कुलेटरी फ्लूएड होता है जिसको जनरर्ली ब्लड कहते हैं वो पूरी बॉड़ी में घूमता रहता है और वो चीजें एक जगे से दूसरी जगे ट्रांसपोर्ट करता रहता है जो प्रकार के प्लोजड को रिलेट करना जादा साल है क्योंकि human beings में closed circulatory system क्या होता है? blood vessel से यहाँ थोड़ा सा और नीचे बनाना पड़ेगा देगो closed circulatory system में क्या होता है? आर्टरी से blood आया? यह आर्टरी है oxygenated blood आया अब मानलो यह cells है cells को यह cells है cells को oxygen चाहिए यह आर्टरी विल ब्रेक डाउन इन्टू पAtली पतली tubes आर्टरी ब्रेक होन इन्टू थिन थिन tubes like this जिसमें से blood análनरो करेगा like this blood इन थिन थिन tubes में से फ्लोकर है और in tubes अ थिन tubes से हलका हलका सा fluid बाहर इन थिन tubes से blood नहीं क्योंकि धको not receive blood from the protein तो भल का जो प्लाज्मा होता ना प्लाज्मा का जो पानी वाला कॉम्पूनेंट होता है प्लस जो मिनरल ह्यों चुका टो हल्करत फ्लूईड दा वह खालता है in 측 सिंतितोे जिस बिच्छे को हागा दितै तेटी एक टीशू दोस्री फ्लूईड सी अफ़ीड इन्ट सालेकों पर अपर यहां evolved झालिक फैपने कि पर ंंद चयूजसिज्ण उगा सब्सक्राइटर्ध यहां से फ्लूइड में ऐन्ट कर जाता है तो एbern थैसे आप छोलेच। सिस्टम में क्योंकि बलड एक बार भी आपकी कैपिलेरी इसको चाहे वो आर्टरी और वेन वेन वे कैपिलेरी इसको छोड़ नी रहा है तो आप इमेजन कर सकते हो जब आपको इस चीज ट्यूब में फ्लो करा रहे हो किसी फ्लूइड को तो बहुत सारा प्रेशर होगा वहा कुंदा सर्कुलेटरी सिस्टम है और ज्यादा तर नॉन कॉड़ेट्स में आपको ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मिलता है इंक्लूडिंग कॉक्रच सिर्फ एनलीडा में आपको क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम मिलता है है ना जा अर्थ वाले में बाकि सब में ओपन सर्कुल जींजय स्व chỉण अभी सब्सक्राइब सबंकिन सब्सक्राइब तो दिर नो कैपिलरी बिना कैपिलर से क्या बक्वास है यार मुझे ऐसे लगता रहते हैं तुम्हें को मेरी आबाज नहीं सुन रही है अब ही कोंध है नुद कि अधनर अधनर नठी तुम्ह घंट करें समय था याद कि मॉलस्क्राइल इसलिंद में आपर लिफ्याuir अधनर वहिस olur बाकि सब में open circulatory system है तो cockroach does not have a very good circulatory system do you understand this point बोलो आवाज आ रही है ठेक है नो ये बात याद रखनी है पहली बात तो तुमको दूसरी बात इसका heart कैसा होता है blood की बात करूं तो देखो क्योंकि इसके पास इतना गंदा circulatory system है धीरे-धीरे blood बह रहा है कोई speed नहीं है blood में है ना अराम अराम से नदियों की तरह बही जा रहा है तो हम ऐसी चीज़ पर हम रिलाई नहीं कर सकते ना क्यों oxygen transport कर देगा तो cockroach oxygen भी बहुत जादा चाहिए क्योंकि इतनी तेज दौडता है तो अपना oxygen ट्रांसपोर्ट या सी ओ ट्रांसपोर्ट कभी भी ब्लड के हवाले नहीं करता है तो तुम्हें पढ़ा हो ना respiratory system cockroach directly अपना oxygen टिशू को देता है without any help of blood so blood is not used to transport gases in cockroach ये बात तुम्हें को पता होनी चाहिए मैंने तुम्हें को भी respiratory system में बीचे पढ़ाया था थे अगर नहीं class लगे तो वाली class देख लेना now so cockroach के blood में कोई भी respiratory pigment नहीं होगा जब gashes transport ही नहीं करना तो respiratory pigment तो gases को पकड़ के ट्रांसपोर्ट करने के लिए होती है न तो ये white in color देखेगा इसलिए इसके blood को hemolymph भी कहते है मेटा we call it hemolymph because it is white in color या colorless hemolymph is colorless colorless रहता है तो इसका काम क्या है ये nutrients को ट्रांसपोर्ट करेगा ये excretory products को transport करेगा परनतु ये gases को ट्रांसपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करेगा अब इसके heart की बात कर लेते हैं इसका heart 13 chambered है 13 chambered है 13 chambered जैसे अपने heart के पास 4 chambers है इसके heart के पास 13 chambers है रखा का होता है इसकी peat पे रखा होता है ठीक है इसकी यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आगे इसको एड़ा बोलता है जिसको अर्टा बोलता है अगर यही चीज मुझे यहां पर दिखानी हो अब यह डॉर्सल साइड है ठीक है इसका हार्ट दिखा रही हो तो यहां से हार्ट नजर आएगा यहां से थर्टीन चेम्बर बना लो वन टू थरी फोर फाइव शिक्स सेवन एट नाइन टें इलेवन त्वेल थर्टीन चेम्बर हो गया अब इसके अंदर इस हार्ट के अंदर ब्लड घुजे काहां से पीछे से तो यह बंद है यह तो क्या होता है हर चेम्बर के साइड में दो ओप तुम्हें उस साइड वाली ओपनिंग नहीं दिख रही है ना एक ही साइड दिख रही है यहां पर हर एक के साइड में दो ओपनिंग है अगर मैं यहां पर दिखाऊंगी तो तुम्हें दोनों नजर आ जाएंगे देखो एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर ए 13 chambers है थो 13 two giant 26 holes है इन होल्स को ओस्टियम कहते है यॉस्टियम प्लूरल में औस्टियम तो इसके अंदर से blood एंटर करता है यहां से blood एंटर करेगा इन औस्टियम से blood एंटर करेगा ऐसे फिल ओ जाएगा ब्लड यहां में कि अजिए एक बार कोकरोच में ब्लड फिल घुक ठासकते अछिछा इंदर इतना उड़न जो में बता रही हु न वह चीजें नीड में आ सकती हैं सब समझ में आईगा बहुत ही चीज़ यह हाट में एक बलट घुझ गुझ गया ना सारी चेमब्र में फिर हार्ट कॉंट्राक्ष्ण करता है पीचे से आगे क्या तरह पीछे बीचे बीचे बाले अंदर से ऐसे डिवाइड़ी होते हैं यहां पर ऐसे पार्टिशन होते हैं तुम्हें एक्सपेट करते हो कि ऐसे पार्टिशन होगे अना थोरेक्स के ऐसे अब्डूमन के ऐसे पार्टिशन होगे पर याद है तुम्हों को पार्टिशन होते हैं एक्सटर्नल सेग्मेंटेश है इसे को द्याफरोंस पूरी कोख्रश की बाटी इसको बोलते हैं परी काडियाल सायनस क्योंकि इसमें हार्ट पढ़ा हुआ हैं परी सब कुछ समझ में आएगा दिक्कत कोई नहीं है देखो यहां पिसका डाइस्टिव सिस्टम पढ़ा हुए सेंटर वाले में विसिरल और बढ़े हैं इसको बोलते परी विसिरल साइनस नाम नहीं भी याद करोंके तो बोलद कैसे फ्लो करेगा अ burada blood will first move into the heart in this direction and then blood will go here from here the blood will go here इस डायफ्राम के अंदर छेद होते हैं जो कि सिर्फ one sided movement of blood को अलाओ करते हैं then blood will move from here to here then blood will move from here to here and ultimately blood will enter the heart तो blood ऐसे चलता रहेगा चिक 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 इसमें भर गया फिर यहां से पचक पचक पचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचप बोल देथे हैं we call this space head sinus I mean head sinus में जाता है यहां से blood head sinus में जाता है यहां से person right now इसके इंदर हाट में जाता है फिर हाट से पीचे से स्कारीं समझ में आ गया करेंगे शुरेंदर पुर्नी चैनल भी जोइन करेंगे जल्दी बोल जल्ट हम दो आगे चलो अब यह सर्कुलेशन क्यों हो रहा है ब्लड का सर्कुलेशन यह सबसे इंपॉर्टन क्वेश्चन है यह नीट में आ सकता है हाव इस ब्लड गेटिंग सर्कुलेटेड है क्या सिर्फ हाट की पंपिंग है जो की ब्लड को इतना प्रैशर दे रही है कि वह अवो कर रहा है आच्छुली इस नॉट लाग दाट है हार्ट के आज सबस्ट बहुत इंपोर्टन मसल्स होती है जो कि you know blood flow में blood की मुवमें बहुत साथ हेल्प करती है उसको भुलते है ऐलरी मसल्स के बोलते है ऐलरी मसल्स ट्राइंगल शेप की मसल्स की जासे फैन होते है तरहिए उसको लड़का से फैन रहते हैं चानीज लड़कि जो लड़कि एलरी मसल्स हर सेगपन्स हार्ट, सबस्के सथ एक पयर और यहाँ पया तो आगाया एक प्यार यहां प्रो लाइक प्रोमा क्या का खर doin लाइक खर już अवैं जोुद भmonary करें नार मुंश्ण महाइक जो दूस्ट चाहि क्ल remember अफोसले neue ka Annika यहां ट्लाइक खर श्व्रोमा तर्शाा डार helps जब इनकी contraction होती है तो इसका size बढ़ा होता है इस वाले sinus का size बढ़ा होता है उल्टा है जब एलरी मुसल का size छोटा होगा तो पेरी कार्डिल चेंबर का size बढ़ा होगा ठेक है पहला पॉइंट एलरी बढ़ा होगा तो यह तो दबे गई तो ब्लड विल फ्लोव फॉर मियर तो यह अंडर प्रेशर ब्लड कभी भी नीचे के साइड फ्लो नहीं कर सकता हमेशा उपर के साइड जाएगा वन वे रस्ता होता है दाफ्राम के अंदर इसमें बहुत सारा ब्लड भर गया है फूल ब् के साथ नाओ एलरी मसल्स विल रिलाक्स जब एलरी मसल्स रिलाक्स करेगी दचेमबर साइज विल डिक्रीज अब चेमबर के अंदर प्रेशर बढ़ गया ब्लड कहां जाएगा तो ब्लड बिल नाओ इंटु अग्ट इंटो भॉट समझ भाय रहा है ब्लड के पास रस्ता प्रेशर बढ़ेगा एलरी मसल्स रिलाक्स करेंगी चेमबर छोटा होगा तो ब्लड कहां जाएगा फिर हाट के अंदर ऑस्टिया से घुच जाएगा सो एलरी मसल्स की कॉंट्राक्शन और रिलाक्सेशन से जो ऊपर वाला चेमबर उसका साइज चेंज होता रहता है ठीक ह है और उसकी वज़े से ब्लड की मुव्मेंट बननी रहती है यह वहली बात समझ में आई है कि नहीं आई है जल्दी बता दो फिर आगे चलते हैं कि कल पता नहीं मेरी आवाज क्यों नहीं आ रही थी बैटा हो जाता है कभी कभी टेकनिकल चीज़ है ना बाई तेरा चेंबर्स हैं जाए डाइग्राम में बारा भी बनायोंगे तो भी तेरा ही तुमने लिख क्या नहीं ठेक है कहां लेती हुमें विशेश का नाम सलोनी विशेश तो मेरा ओफलाइन स्टूडेंट है कहां ही लेती हुमें कि जल्दी बोलो कितने एलरी मसल्स होते हैं हर सेग्मेंट के लिए दो एलरी मसल्स है हर हाट के सेग्मेंट के लिए दो एलरी मसल्स है मेरे को बताओ समझ में आया है और मीरेज प्लस के कौंटेंट ,लियर के कौंटेंट में डिफ्रेंस है कया अ मतलब यह नी कि जितना जो टापिक से कम है जो मैंने रिए अपको पड़ाएं, महाँ पर उनी तो पूरा सबंड करें इप क्वालिटी में नेंगे chat से के अकड़ को तरी मैं यहां से चल रहे हूँ अगर तुम लोगों को यह नहीं कि आफ यहीं है सीन। है question number one आएगा allergy muscles पे दूसरा आएगा heart के segments पे कितने chambered heart होता है तीसरा question आ सकता है ostia कहां पे present होते है चौथा question आजाता है कि कहां पे heart कहां पे present है median dorsal side पे median मतलब dorsal side पे beach में beach वाली line पे present है ठीक है then क्या blood use होता है gaseous transport के लिए नहीं होता blood white color का होता है क्योंकि gaseous transport is taken up by tracheal system directly no blood involved in that okay then question बन सकता है आपका की respiratory pigment कौन सा है cockroach में कोई respiratory pigment नहीं है ठीक है then open or close circulatory system open circulatory system है बस यह questions बनेंगे और कोई question यह बनेगा आगे चल रही हुँ मैं next please excretory system प्याज हो छोटा सा है कुछ नहीं excretory system cockroach का nitrogenous waste क्या है यूरीक acid यह अपने को पहले ही पता है अपा पहले ही बात कर चुके है यूरीक acid body से कैसे remove होता है यह भी अपा पहले ही बात कर चुके है याद करो मैं तुम्हें digestive system में कराया था अगर कॉक्रोच का digestive system देखें तो फोर गट मिड़ और हाइंड गट में तूटा हुआ है यह पहले बात बताई तिम लोंको फोर गट कहां से शुरू होएगी यह तीन पार्ट में डिवाइड होती है कॉक्रोच का digestive system अब मैं तुम्हें क्या बताया था मिड़ और हाइंड गट के जंक्शन पे यहां पे मिड़ गट और हाइंड गट के जंक्शन पे 150 पतली पतली टिव्यूल्स होती है इस तरीके से पतली पतली से टिव्यूल्स होती है लाइक डिस जो की यह जो पूरी बॉडी कैवेटी है देखो बॉडी कैवेटी में ब्लड भरा हुआ है हीमोलेंफ परा हुए क्योंकि कैप हुए कि यहां से नाइट्रोजन वेस्ट यूरी कैसेड को एंट करना यह इंड लगासिड का निघर करना यह पर यह उरिक एसेड इस अ काम इन तूबज का है इस तरीके से है और कैपचर करके है हाइड गट मेरा जाल टाल दिए तो यहां से जो और दाईजेस्टिट वेस् और excretory waste भी रिमूव होगा नाइटोजनस भी रिमूव होगा इन त्यूब्स को बोलते हैं Malfeasian Tubules Malfeasian Tubules के ओपर क्या कोशन आ सकता है Malfeasian Tubules के ओपर क्या कोशन आ सकता है One position of Malfeasian Tubules Midgut और Hindgut के ओपर इनके बीच में Then number of Malfeasian Tubules around 150 ठीक है Then कहां पर excrete आउट करती है यह हाइंड गट में डालती है यह सारे कोशन आपको आई हो पहले आते हैं क्योंकि आप पढ़ चोके है ठीक है और अभी मैने तुम्हें दुबारा से पढ़ा दिया है और इसमें क्या पढ़ने को है मैं सोचने तो हाँ अब आपको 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 और अगला सेल होता है स्लिएटिड या ब्रश बॉर्ड होता है एक मिन्ट मुझे ए सी अधे स्लिएटिड सेल्स नेक्स्ट यहांपे सेल्स होते हैं है कि यहां पे सेल्स होते हैं सेलिया दें सिलियच उनके सीलीय होते हैं इसलेटर फायिदा क्या है यि सीली इसे से मूव और करके नियिट्रोजेल असवेस्त के आगे पास-on करेंगे नाहें हमंपर पैसरे चाहिए है कि यहां पर आके या पर हाइंड गगर सyal इंटर कर आप Malfeasian Tubules is the major type जो की excretory organ जो वहां पर है ठीक है major excretory organ लेकिन कुछ excretory structures और भी होते हैं जैसे की पूरे cockroach की body में आगे बना के बताती हूं है पूरे cockroach की body में यही मुसील है कुछ ना structures बने पड़े होते हैं जिनको fat bodies बोलते हैं ऐसे कुछ random structures बड़े होते हैं जिनको fat bodies बोलते हैं fat bodies में बहुत परकार के cells हैं तो जो की अलग अलग function करते हैं लेकिन fat body का एक cell बहुत इंपोर्टन है there is one cell which is very important it's called urate cell urate cell का क्या काम होता है यह धीरे धीरे nitrogenous waste collect करता है यहापे nitrogenous waste है यह धीरे-धीरे nitrogenous waste collect कर लेता है अपने अंदर तो हीमोलिम साफ हो रहा है देखो nitrogenous waste को अगर अपने अंदर collect कर तो हीमोलिम साफ हो रहा है इसका काम होता है जैसे शिव भगवान ने धर्ती को बचाने के लिए जहर पिया था तो वैसे यह कॉक्रोच की बॉड़ी को एक्सेस nitrogenous waste से बचाने के लिए यूरिक एसिड को पीता रहता है और अपने अंदर ही स्टोर करता है और यह राज भी उसकी मौत के साथ ही दफन हो जाता है मतलब जब कॉक्रोच मरता है बस यह मतलब यह सेल्स कभी भी भाहर नहीं फैक्त हैं समझ रहे हूं क्या कहना चाहरी हूं इस सेल्स नेवर थ्रो आ करते हैं जहां पर आप सिर्फ एक स्क्रीट्री मिटीरिल को स्टोर कर रहे हो लेकिन पास्वन निकर रहे है बॉड़ी के बाहर सो यूरेट सेल्स कुछ ऐसा करते हैं समझ में आया आगे बताओ जल्दी से बताओ आगे बताओ किसका कोशन नहीं है हिबा खान वन सम्थिंग इस वेरी रेलिवेंट आई इग्नोर इट साउंड लो है बेटा मैं कुछ नहीं कर पा रहे हूं साउंड के लिए अभी रूको मैंने कल भी टेक अभी सही है अभी बेटर है देखो अभी बताओ साउंड मैंने नया माइक मंगाया है अभी कुछ समय लगेगा उसको माइक को आने में तब तक थोड़ा सा अपने को ऐसे काम चलाना पड़ेगा ठीक है बोलो जल्दी से बोलो अब नेम ओव दीस फैट सेल्स फैट सेल्स निए बेटा फैट बोडी इस बड़े सारे सेल्स होते हैं जो अपने को नहीं करने ठीक है फैट बोडी का पर्टिकुलर सेल यूरेट सेल जिसका अपने को फंक्शन समझना है ठीक है आगे चले चलो अननपुर्णा थैंक यू आप बायोटेक करने वाली बेटा बस करती हूं बायोटेक भी करती हूं मुझे पते हैं तुम लोगो चाप्टर ख़तम करने के लिए वेट कर रहे हो बस करती हूं ठीक है आज अच्छा एक ही क्लास होगी अज छे बजे वाली क्लास नहीं होगी तो छे बजे वाली क्लास के लिए वेट मत करना टाइम वेस्ट मत करना पढ़ लो फिर से कुईज कुछ हो जाएगा कल सच का सामना वगरा हो जाएगा तो तुमारे कुछ तो दो चप्टर्स तो रवाइस करो ना आज बैट के NCRT से चलो दिन और क्या रह गया येस वन मोर श्काइशन एक सेल एक ग्लैंड है वहत इस विचिस क्लाएख यूरी कोजगे इस यूरी कोजगे सिर्फ में मिलता है और एक्स्क्रीशन करने में हयल करता है ठिक है यूरी कोजड ग्लैंड में तुमें दिखाऊंगी जब में रिप्रोडाटिव सिस्टम डिकां पढ़ाओ प्रीजर करते हैं और वेट करता है अब वो हमेशा के लिए अपने अंदर नी रखे गा यूरिक एसड़ को लेकिन कुछ समय के लिए स्टोर करता है देन जब कोकरुच का करने का सीजन आता है तो Umm सपर निकलने का टाइम आता है तो यह यूरिकोंस ग्लाइंडम को अभी याद कर लो इस K कहां होता है कैसे फंक्शन करेंगा वह में तुम्हों को सिखा दोंगे जब मेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम पढ़ाओंगी एक्सक्रीटरी सिस्टम खथा मैं थेक है यूरेट सेल्स हो गए मालफीजन टिव्यूल हो गया यूरिकोस ग्लांड हो गया सर्कुलेटरी सिस्ट सिस्टम खथा मैं अच्छी तरीके से पढ़ लिया अब आज अगले सिस्टम पे नर्वस सिस्टम पे है कि को अग्रोच का नर्वस सिस्टम मज़ेदार होता है भूट कहा जाता है कि कौक्रोच का सिर काट दो गए तो वह मरता नहीं है एक हक थे तक भी ठेक है जब अल्टि सटैनल का सिर काते होगरी तो क्या हम एक हथती तक जिन्दा रहें ऐसकते न क्योंकि हमारा नर्वस सिस्टम भी चौनसमर्ट्रेट है ठिक है पूरी बौड़ी का कमांड यहां पर उक्रोच की पूरी बौड़ी का क् сил क refers थोड़ा सभी होता है फ्युज ऑन पार्ष मैं उस42 काउक्रोच के नर्वस सिस्टम को पढ़ने से पले तुम्हें याद करना पड़ेगा कि नॉन-कॉर्डेट संपे जनरली नर्वस सिस्टम कैसा होता है जिन बच्छों को पते पहली नर्वकॉड पता नहीं क्या होती है नर्वेट निउर्वों से एक ट्यूग होथा तो कॉड़ेट में जो है जो इह आता हो दोर्सलमाइशब तो बनत Romans नर्वकॉड होथा है थम depends just और पैर नर्व कॉर्ड होती है और यह तो यह कि सॉस्खाव मिठी पता है understood बना के दिखाओंगे ठेके देन सौलिड नर्व कॉट्ट होती है अंदर से खाली नियुक्त होती नर्व कॉक्रोच की नर्व कॉट 2 होंगी और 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 वेंट्रल होगी मैं तुम्हें बना के अब दिखा देती हूं कैसे कैसे होता है चाहिए इमेजिन करो, imagine कि यह कॉक्रोच है, यह पता निक क्या यह बन गया, बलून बन गया यह, पर मैं कॉक्रोच बनाना चाहती थी, मेरे बच्चों, यह कॉक्रोच है, यह कॉक्रोच का है, ठीक है, यह कॉक्रोच का डाइजेस्टिफ सिस्टम है, डाइजेस्टिफ सिस्टम क्यों यह अनुस है अब देखो यहां पर इसके फेरिंग्स के ऊपर निउरॉन्स के तीन ग्रूप हैं ठेक है यहां पर निउरॉन्स की सेल बॉडीज और थेक है अब यह थोड़ा सा चोटा बनाना चाहे था मुझे इतना बड़ा नी बनाना चाहे थे यहां पर नियूरॉन की कुछ सेल बॉड़ी पड़ी होते हैं तो यहां पर उसकी सेल बॉड़ी तैसे पड़ी है और उसके एक्जॉन्स जो है वो नीचे आ रहे है यहां से एक्जॉन्स नीचा रहे है ठीक है और उस साइट से भी ऐसे मतलब फैरेंग्स के दोनों साइट से इसे नीचे यहां पर कुछ नहीं है यार नियूरॉन की सेल बॉडी मतलब जिसमें नुकलेस पड़ा है और इसके जोन नीचा रहे हैं दोनों साइट से अब यह एक यहां पर एक और गुप होएगा यहां नुक्र. दोने के निचे यहां और नेचा गाँ तो तीन गैंगलिया होते हैं जो फैरिंग्स की ऊपर पड़े होते हैं ठीक है गैंगलिया क्या है ग्रूप अफ नूरल सेल बोडिस उनके एक्जॉन नीचे आ रहे हैं इस तरीके से इसको बोलते है सुपरा इसोफेजियल गैंगलिया बसुपरा मतलब उपर इसोफेजियल गैंगलिया इसीको ब्रेन भी कहते हैं इसी को ब्रेन कहा जाता है इसी को ब्रेन कहाँ गैंग अब यह अपने इहां पर बैका नियुरोंज शेल पॉड़ी ओती है। यहां पर बीत टिसरे कि वना मीला मिले कि सब इस ओपड़नेंस पाट के एंध direction Bennett को लिए दिए और इस पूरे स्ट्रक्चर को नर्वरंग कोまり क्या का जाता है नर्व रिंग ठीक है इसको भी कुछ कहा जाता है कॉमिजर्स कहा जाता है पर मैं कॉमिजर्स का नाम नहीं बताना चाहती तुम्हें को क्या आएगा है नीट में वह नहीं पीछह जा रहे जो आगेत तुम्हे जा लुभी आप ठीक हैं जो ये नीचे वाले टानेक्शन यहां पर तक हाथ अरे कुछ और नूरॉन्स पड़े होते हैं तक होत्तव अर्फ में sempre कष अर्इन पर My Walker आएग लेया पड़ा हुआ ठीक हैं टीक हारी हा पर क्या यहां पेक और ग्यंगलिया पड़ाओ, उनके सथ साइनाप्स कर रहें, फिर उनके एक्जोन पीछ आ रहे हैं, ठीक है, so this keeps on happening, यहां से, एक्जोन्स की ऐसे, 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 दो पटिया चलती रहती हैं, इनको नर्व कॉड बोलते हैं, इतना अच्छा नहीं यह मैं से, इसी को नर्व कॉड कहते हैं, इसी को नर्व कॉड कहते हैं, यह जो पीछस पीछे, और विच भीच में पडला है, विया फीछन बластी, आफिक पड़ाने क्याहीन अएफ बकीशे, विर बीच में बडला है, यह राइसे होता है, एसे तो नर्व काड से, डीष, 9 तोटल में यह आपकी nerve cord जो नर्फ ala nrv cord निच वाली nerve cord जो नर्फ कोड आपको कैसे देखने को मिल रही है it is a double a solid ganglionated nerve cord ganglionated nerve cord क्योंकि इसके उपर ganglia पड़े हुई यहां पर बहुत सारे जो neurons पड़े हैं यह ऐसे बूरी body में आसे नर्व फैंकते हैं ठीक है पूरी body में यह अलग अर्गन्स को ऐसे करके नर्व फैंकते हैं इसे पैरिफ्रल nervous system बनाते हैं अब तुमको याद क्या करना है इसमें इतनी बाद समझ में यह फिर आगे बताती हूं जल्दी बोलो कोई दिक्कत परिशानी इसमें ने ने दिशर जन ऐसे निया बटा है जो हेड में तीन गैंगलिया है उसके अलावा नौ गैंगलिया और है नर्व कॉड के उपर अगे नाइट्रोजन वेस्ट कैसे इंटर करता है मालफीजन टीविल में बाद क्या नामें बटा तुम्हारा मनी प्रितम सब्रतिम इसले मलफीजन टीविल का से वह बाहर से चीजेंद आब्सॉर्ब कर रहा है अंदर सिक्रीट कर रहा है मैं जब इसमाज्ड दूसेंद हो ए कि यूद्ध कि यूद्ध कि यूद्ध कि यूद्ध कि यूद्ध कि अपने को इसमें याद करना है चलो जो समझ में आया है अच्छी बात है अपने को इसमें याद या करना है फिर कुछ समझ में आएगा दुबारा बताऊंगे पहले सुनो पहले तो अपने को याद करना है कि सूपरा इसोफेजियल गैंगलिया ही ब्रेन है अलग से ब्रेन कोई नहीं है ठेक है दूसरा सब इसोफेजियल गैंगलिया भी होता है लेक नर्व कॉर्ड के अंदर 9 अंगलिया हैं जिन में से 3 थोर्स में होते हैं. ये 3 थोर्स के रीजन रेजन, क्योंकि ये एंसमें दिया हुआ है. ये जो बाकी हैं 1,2,3,4,5,6,6 छो है ये अब्डॉमिनल रीजन में होते हैं. ओर दिशा जाँ तुमारे कोशन का हैं सो हेड के अंदर अलग है त्योपर तीन निचे जो तीन उपर है फिर थोरेक्स में आजओ निचे इस तरीके से ग्याग्लिया कर डिस्ट्रीबूशन है अब यह जो ब्रेन वाला पार्ट है ठीक है वह संप्लाई करता है तो आइस को सप यहां पर आई होएगी ना इसकी ऐसे आई होएगी यह आई इसको सप्लाई करेगा प्लस इसके एंटीना को भी सप्लाई करेगा यह एंटीना को भी नियूरॉन सप्लाई करेगा जो सुपराइसोपेजल है वो आई इसको एंटीना को दोनों को नर्व सप्लाई देगा ठेक है जिन बच्चों को दिक्कत है सुनों पेज नंबर पेज नंबर एक सो चौदा प्याओ मेरी NCRT के वैसे हाल बहुत ही खराब हो चुके हैं पढ़ पढ़ के बढ़ कोई बात नहीं दोस्तों एक सो चौदा प्याओ देखो क्या है क्या लिखा हुए हाँ जी सेकेंड पेर ग्राफ दिशंच जैंच सेकेंड पयर ग्राफ प्याओ धर्वस सिस्टम ऑफ कोक्रच कंसिस्ट ऑफ ब सीरीज ऑफ फ्याओ सेग्मेंटली अरेंजड ग्याओ ठीक है यह वाली बात हो गई ज़िल्ग को नहीं पता कि पाइशल क्लास क्या होती है देखो वैसे मैं अपना सब्सक्राइब की तुमको पाटाय प्लस प्लाट्फॉर्म करती है's सब्सक्राइब करने लगते हैं नर्वस सिस्टम का बेसिक पार्ट अपने को समझ में अगया अब नर्वस सिस्टम के कुछ और वी पार्ट जैसे की आइज हो गया एंटीना हो गया क्योंकि यह सेंसरी स्ट्रक्ट्टर्स के वारे मैं थोड़ा सा पड़ लेते हैं आइज सेंसरी एी лес इस जो सबसे इंपौर्ट इपर इंपॉर्ड उस्टम के इस ड्लैग्यच और फोगी कि यह तुम्हें ग्याद के लिए उक किपर यह तो ही अन्ख स्ञजा रख कुछिए छिक मिल घुम्हा कॉिंगा है यह तुमिलने भी का फोगता है टुम्हां लिश प पर जान के आपको खुशी होगी कि यहां पर एक चोटी-चोटी यहां पर दो आइस बोलते हैं ओसिल स और इसको बहुते कमपांड आई ठीक है अब देखो ओसिलस का काम सिर्फ ये पता करना है कि कोकुछ डार्क में है लाइट में ओसिलस इमेज नी बनाता फोटो नी बनाता ठीक है इट इस जस्ट असेंसरी रिसेप्टर फॉर लाइट ठीक है तो कभी एवलुशन में बहत पहले डवेलप रही होगी ठीक है it does not form image, it is called simple eye simple eye compound eye is the eye which will actually make the image compound eye is the name of the name this is not a compound eye this is a small unit hexagonal unit it is made of the eye can you imagine? this is not a compound eye hexagonal unit is made of the eye what do we have to remember? first, what do we have to remember? omartidium it is fun to remember the name omartidium what is the shape? hexagonal I have told you this is also a question then how many present are in each eye? 2,000 per eye 2,000 per eye this is also one can become a question which is not a big deal it has been learned it has been learned hexagonal omartidium they provide it with something called a mosaic image what does the mosaic image mean? the cockroach is a mosaic image it is a mosaic image and tell me your objections this is a mosaic image what does the mosaic image mean? look if a cockroach saw a tree then it will not make it one time every omartidium will contribute a small part every omartidium a small part will contribute the next omartidium will contribute so the next omartidium will contribute every omartidium will contribute every omartidium will contribute the whole tree see the mosaic it is a mosaic image the mosaic image is made of small pictures in small pictures as per eye the cockroach this image is quite complex लेकिन और देखो इसका फाइदा भी बहुत होता है जैसे कोक्रोचिस तुम्हें पता है रात को ही जन्दी पार्टी मनाने जाते हैं ना रात को ही वो फूड के लिए भागते हैं इंदर उदर नॉक्टॉर्नल एनिमल्स हैं तो इनकी नाइट विजन बहुत स्टॉंग होती ह तो रात को थोड़ी सी लाइट में भी देख पाता है तो आपनी किशन की लाइट बंद होती है तब भी तो यह मजे से चीज़े नहीं पार्टी कर रहे होते हैं तो कैसे कर पाते होंगे क्योंकि बहुत कम लाइट में भी देख पा रहे हैं वेरी हाई सेंस्टिविटी सुन्दर नहीं बनती है जैसे अपनी इमेज इतनी क्लियर बनती है उनकी थोटी बलर्ड सी इमेज बनती है लो रेजलूशन होता है इनका विच इस नॉट प्रॉब्लम फोर देम इनको ऐसे तो करना नहीं होता आज यह पेपर का पीस खाऊंगा पर क्या यह सुन्दर है अग खाऊंगें दिखना चाहिए एक कीड भाग एकान तो पता चलना चाहिए कि एक कीड़ भाग एह यह निकीड़ सुन्दर है कि राइन के यह इसका पैटर अच्छ नहीं एक ब्यूटीफु नहीं कर अपी इस नुट खा लूँगा और सिर्फ मुझे दिखना चाहिए कि कीड भूरा भाग रहा है इधर से इधर ठीक है ऐसी विजन रात को बहुत काम आती है क्योंकि रात को आपको जणरी बस शेप सी देखने होता है कि क्या है क्या है क्या है आपको सुंदर्ता नहीं देखने होती चीजों भी सिसको नाइट विजिन भी कहते हैं it is very helpful at night so it is called night vision इपको बच्चे सोचते कि कॉक्रोच्ज कि दिन में कुछ और विजुन उती रात को पुछ और थी हो ऑनी बिटन लग OUT जी करके नाइफ वीजन वाइं राब conten नहीं हो राथ वीजन कुछ टीन का मतलब से इसको नाइट में जाधा है व कर रहे हैं दिन नहीं के तो दिल में और और अर्गनिजम से अच्छा देख सकते हैं रात को लेकिन वह दूसरे और गनिजम से अच्छा देख सकता है कि हैं अधिक्ष में आप यह था थांक्यू लक्ष्मी हां जी हां जी प्लस पे सभी सब्जेक्ट मिलेगा जैसे यह सभी सब्जी या मिलेंगे मर्म आलू गोभी प्याज अंतर यह लेक्ष्म त्मको एक कोड डालना पड़ेगा रितृ लाइव कर सब्स्रिप्शल उ लई ने जाहाओ के आराए टी उ लाइव इकवाप्सक्रिप्शल टेरह वांसोर क्योंड पढ़ जाता है अगर एक ही महिने का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो वह भी कर सकते हो क्यूंकि कि मेरी सारा रिकॉडड वीडियो में जाता है तुम एकमेन ने में जोत खतम कर सकते हो यदि तुम्हें तीन महिने में कुछ वाइनेंशल रबल आ यह तो एक महीने वाला 5410 में आपको प्रवाइड उजाता है कोड डालने के बाद है है चलो ऐसा है और भी sensory structuresने को आइस तो एक पार्ट इस पे question आएगा का कोड़ूज के पास और भी बहुत sensory structures निससे वह environment को feel करता रहता है जैसे कि antenna अंटिणा कहने रखी सफनी तरफार खुस्टेलिक्ट्चर्ट क्यों बहुत ज़्दी ज़ ज्यादा सबस्टार्ट्चर्चर्चर्ट करें तो कॉछ जा सबने चनिभोहाई जल्दी पार्गटी करते हैं, महाँट पाउट में 3 दिए में 3 सारा तो फील दोने घार निए ख्लीन अशन जान गयार मक्याह इपिरिटा के आप जक्ल का में 3 मैं 4 फील कर्थ ली में 2 में 4 दें 0 था जान फें 3 पर्वर ये संसेश्य लेने के काम आं लेकर कर 5 quizz तो मैं यह मेल कोकरोच यह फीमेल को यह इनका बैक पार्ट है तुम्हें पता होना चाहिए कि मेल और फीमेल दोनों के पास सबसे लास्ट वले सेगमेंट में यहां पे दो सेंसरी स्टॉक्श्टर्प्चर्स होते हैं इस तरीके से जो कि अब ऐसा नहीं कि कोकरोच सिर्फ आगे सेंस करेंगा एंटीना से तुम एंटीना को पीछे से तच करी जारें कोई फ़रक ही नहीं पट रहा है बाग जाएगा ना वह तोड़ा सभी टच करो गए तो क्यों यहां पर सेंसरी स्ट्रक्चर्चर जो कि फीमेल और मेल्स के पास दोनों के पास है इनको बोलते हैं एनल सरकाई एनल सरकाई ठेक है अब कोश्चन के आता है इस पर एनल सरकाई दोनों सेक्स के पास होते हैं यह कोश्चन बन सकता है क्यों क्योंकि मेल्स के पास एक और सेंसरी स्ट्रक्चर होता है जो फीमेल्स के पास नहीं होता तो वह आपको कंफ्यूज करने के गोशिश करते हैं मेल् one more structure called यहां पर और भी चोटा सा structure होता है चोटा सा, यह भी sensory structure है it is called anal style which only males है stylv style तो मैं ऐसे आद करते हूं कि जादा males जादा स्टाइलिश होते हैं जादा है, जादा है स्टाइल वगरा कुछ बना के रखते होंगे so, anal styles are found only in male females को स्टाइल मारने की जुरत ही नी क्यों आपने को पता ही है females are reproductively more advantageous क्यों तुमने देखा नी birds में हमेशा male birds जादा सुंदर देखने को हिलते है जो peacock की बड़ी सी पूँच होती है it is simply a male who is trying to attract the female females की डल होती है peacock की brown brown color की females को जादा सुंदर बनने की जुरत ही नी उनको पता है रिप्रोड़क्टिव एडवांटेज हमारे पास है हमारा बच्चा हमारा ही होगा male का बच्चा इस male का भी हो सकता है उस male का भी हो सकता है males हमेशा पिचारे females से request करते रहते है प्लीज की हमें अपने genes अगली जनरेशन में पास करने का मौका दो इसलिए तुम नेचर में देखना हमेशा ही males are more beautifully colored males हमेशा mating dance करते है males हमेशा female को लुभाने की कोशिच करते है बहुत कम species में इसका opposite होता है generally हमें यह trend देखने के लिए मिलता है human females मुझे समझ मिन आता इतना सजजज के क्यों रहती है because we still have the evolutionary advantage I don't know why we don't take it in account lipstick बिंदिया लगाती है हम लोग कुछ भी नहीं लगाएंगी तो भी चल जाएगा है अचा मुझे बताओ यह याद रख लोगे जल्दी बताओ अचार करने के просьसे नहीं मंतिंको डाओ हिसे नियुटीर को खंद रख यह वगार んयक्जार क्ग्ए भी वीर मॉंटी वरिज पर गेंव न देख फिमेल कि नीयुटीप रिलीज करती है एर में मेल साट्राइट करने के लिए कर लो जब मर्जी से जोइन करो वेटा तुमारी मर्जी है तेक है थैंक्यू सुरिंदर कि चलो यह स्टाइल वाला याद रख लेना एक बार ठीक है अभी क्लास खतम कर रहे हूं क्या पढ़ लिया अपने शर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ लिया पूरा एक स्क्रीटरी सिस्टम कर दो खर और श्रक्ति नाइद करना है ऐसक्राइब करना था इयो जाहिए अब बात गर्ली कर दो देखना है तो तो आपराव गलाटी इसे प्लाइब फिर यंटी व्रशेब करने नहीं शतल से त्वेठेचाए मदलब च्करलस चनल को सुट आन में और से आलोगा क्या प्रोसीजर फॉलो करेंगे मैं बता देती हूं एक डाउनलोड कर लेना अन अकाडमी लर्निंग आप ऐसे करके एक आप होती है यह तो प्ले स्टोर पर यह तो करनी पड़ेगे देखो यह तो मेंडेटर कुछ बढ़र लगता है कि मैं आप कैसे डाउनलोड करें मेरे कुछ ने कोई टेको नहीं नी ओप्शन पर फ्लेस्टोर आप नि neces करेंगे भाएं यहां अपर भीतोग कर देना चpriori riceire डाउनलोड कर रिखो जोग बांडू करलेना न चेज़े और चाहां पर यहां प्लसे कोप्शन ऌठान पर खिएन प्लसे कर देना फिर इसका अगे पुछभी मीरी सर्च कर देना इंग एक प्लस पे एक क्लिक करना प्लस पे जानकिन पर क्लेक निटेम्स पुछ का इस प्लस पे सैने पिर ने टेम्स से नाम सर्च कर देना जिसको मेरा नम नहीं पता है मेरा नाम रितू रत्यवाल है राई टी यू रए डबल टी इडवल एल ठेक है नोट कर लो अगर तुम पूरा सिल्बस पढ़ना चाहते हो तो उसके आगे सब्सक्रिप्शन पर जाना है पूछेका वन मंथ के लिए लेना है तुम्हारी मर्जी है तुम अभी नीट के लिए भी प्रिपेर करना चाहते हो और 13,000 रुपए दे सकते हो तो तीन महीने वाला लो नहीं दे सकते तो भी ले लो बेटा बहुत इंपोर्टेंट है अगर तुम्हारे लिए त्यारी करना तो ठीक है अगर तुम बिल्कुल नहीं हो पारा 13,000 रुपए तो वन मन्त का सब्सक्रिप्शन लो ठीक है वो कुछ 54,000 का पढ़ जाएगा तुम लोगों को तुम्हारा उसमें भी कवर हो जाएगा तुम लोगों को अगर तुम अभी प्लस वन में हो पूरा प्लस टू पढ़न सना चाहते हो मजे करो एक साल में त तो तुम वनियर का सब्सक्रिप्शन लोगों 27,000 में पढ़ जाता है देखो वैसे जैसे इसका ना फीज जैसे वनियर का 30,000 है ठीक है जैसे 6 मंस का या 3 मंस का लगा लो 15,000 है ठीक है तो इस पर जैसे तुम क्लिक करो गे न तो तुमने सीधा इसको पे नहीं करना है यहां यहां पर 15,000 लिखा हुआ आएगा तो पे मत करना यहां पर कोड के लिए जगे होगी एपलाइ कोड तो इसमें कोड डालना रितुलाई कोड डालना और यहां पर अपलाइ का बटन होगा इसको दबाना तो यह 15,000 का सीधा तुम्हें 13,500 दिखाने लग जाएगा ठीक है वन 1,600 का वन यह वाला पढ़ जाएगा तुम्हें 27,000 का ठीक है और 2 यह वाला तो कते ही सस्ता हो जाता है 43,000 मतलब पर मन्त के साब सबसे सस्ता प्लान यह यह तो पढ़ना चाहते हो तो जरूर आओ यूर मोस्ट वेलकम साथ में जो त्यारी में कराऊंगी तुम्हें कर दो चाहे ऑफलाइन में कर लो चाहे कोई बुक लियाओ बट स्टार्ट टेकिंग टेस्ट्स फोर 720 माक क्योंकि तुम्हारी टाइम मेनेजमेंट अगर नहीं प्रॉपर होगी ना बेटा तो क्लियर होने के चांसे नहीं है इसस्तेमेटिक अप्रोच आप एक्दम से ऐसे तो फिनिश जब आप 720 माक सब अपर देते हो चालीस-पिंटारीस मिनिट में बायलोजी खतम करो पचास मिनिट में केमिस्ट्री खतम करो ताकि 10 घंटा फीजिस को मिल जाए तो बड़ा आपका सिस्टमेटिक अब लगता हो चुका है अब कौन बनाए मैम मेटा तीन महीने बहुत होते हैं देखो human beings की ability ना हमें पता ही नहीं होती है हमारी ability कितनी है जब तक हम ऐसी situation में फस नहीं जाते हैं जिस situation में तुम फस गए हो अभी तुम लगता है मैम यह भी रह गया यह भी रह गया कैसे करे कैसे करे तुमने मेरा status पढ़ाओगा Facebook पे मैंने डाला था lot of stress can be avoided by planning तीन महीने भी तुम planning करके अगर निकाल लोगे ना बेटा तो बहुत कुछ सीख जाओगे बहुत कुछ improvement कर जाओगे और यह चीज़ें जो तुम अभी सीखोगे ना यह life long तुम हरा साथ रहेंगी how to plan how to think देखो tension में सब का दिमाग सुन हो जाता है तुमारा भी हो र अभी कितने 16-17 साल के हो 18 साल के हो 19 साल के हो 20 साल के हो learn the basics of your life now and then आप पूरी जिंदगी इन बेसिक से तुम्हें लगता है ना कि यह इंसान मुझ से बहतर है मैं तो पीछे हूं यह intelligent है यह ज़्यादा सिस्टेमाटिक है यह punctual है यह सुबह उठता है यह मेहनत जादा करता ह है बेटा यह learnt traits है ठीक है मा के पेट से कोई सीख के नहीं आता यह learnt traits है उनके माबाप ऐसे behave करते होंगे तो उन्होंने वो चीज़ें वहां से सीखी है हमारे माबाप नहीं करते होंगे हमने नहीं सीखी कुछ भी हो सकता है reason so you can learn it बहुत मुश्किल है अपने आपको change करना ह है ना बहुत बुरा लगता है हम पूरी दुनिया को change कर देना जाते हैं पर खुद को change नहीं करना जाते है बट बिलीव मी जितना satisfaction अपने आपको change करके आता है ना किसी और को change करके आता नहीं तो अपने आपको change करना शुरू करो चोटी-चोटी habits तेक है जैसे कि जब भी तो चीजों के बीच में आ रहा है कि mobile चलाओ या पढ़ लू तो मन बहुत करता है mobile चलाने को लगता है क्या हो जाएगा या पांच मन में बट अपने दिमाग को आदट डालो कि भाया तुझे नहीं no sorry pocket में डालो इसको बात करो क्यों हर बार जब तुमारी determination बिल्ड गी और अपने लेसंस जितनी जल्दी सिख लोगे लाइफ हमें लेसंस सिखा के रहती है चाहे हम अभी सीख लें चाहे पचीज साल की उमर में सीख लेंचे तो चरह यंग एज में सीख लो पूरी जिन्दगी थोड़ी काम बढ़िया तरीके से कट जाईगी है अपने आपको इंप करना शुरू करो ठीक है कि बायर टेक्नोलोजी के आपका पड़ाओं कि कल पड़ा दूगी बायर टेक्नोलोजी के लास्ट एक दो लेक्ट्र जेंग तो स्टार्ट इंप्रूविं यॉरसर्फ डर्ना नहीं है तीन महीने होगे तो क्या हुआ तीन महीने में तुम वह सीख अपनी लाइफ के अभी तक छह साथ आट साल जब से तुमने होस्त नहीं होता पर जो तुम आरे दस साल में यह साल में इतने नहीं सेख सकते हो वाई आर यू बैंकि आउटन नाओ वाई आर यू थिंकिंग की मेरी जिंदगी बाद होगी अब तीन महीने तुम एपड़ान नहीं आप जाते हैं और सब्सक्राइब ज़ता है और सबस्था लगती है पीन होता है बहुत अपने आपको चेंज करने नहीं आते हैं हम लोगों को जोश बहुत आता है सुचके यार इस फलाने का इंटर्व्यू देख लिया ये देख लिया अब देखो मैं क्या करता हूं मैं आग लगा दूंगा आग तभी लगती है बेटा जब ये चीज कॉंटिनुएसली हमारे अंदर है और हमारे अंदर एक भूक रहती अ आगे लगा, लिगा फिरे उप्टी आगी लिपास फीज को खत्म करो कि मैं मैं तो एसा ही हो, मैं तो एसा ही हों गा जिंदगी ऐसे ही खतेगी, ऐसे नहीं करतेगी make something out of yourselves use these three months to build your character character यह नहीं होता कि मेरी तो girlfriend नहीं है मैं मैं तो बलडको से बात तक नहीं करते हैं that is not character that is your choice character is what you are made up of what you are built what you are build it किसी को भी बच्पन से नहीं मिलती है चीजे कुछ लोगों को मिलती है जिनके parents में बहुत strong character होते है तो अपने parents से सीखते हैं but most of us we have to learn it and I am teaching you so listen carefully when I tell you things okay and learn it and make something out of yourself so that you can be proud of yourself let everybody else go to hell you should be proud of yourself okay okay I will see you thank you so much bye bye I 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